पोको के x2 device के लिए एक stable MIUI 13 का अपडेट आ चुका है, जो कि 13.0.3 है। और आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि क्या कुछ यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और ये जो अपडेट है एक चाइना का अपडेट है, ना कि हमारे इंडिया का अपडेट है। इंडिया में तो भाई कोई नामो निशान नहीं है कि कब देखने को मिलेगा, कोई भी शेड्यूल प्रॉपर देखने को नहीं मिल रहा है इस डिवाइस के लिए। लेकिन चाइना में भाई कमाल होया हुआ है, क्योंकि इसके 13 के 2-3 अपडेट यहाँ पे आ चुके हैं। और एक तो स्टेबल अपडेट अलग चल रहा है, एक डेव का प्री एडिशन वाला अपडेट अलग चल रहा है, और दोनों स्टेबल ही अपडेट है। और वीकली अपडेट आता है तो वो तो अलग ही है। तो यहाँ पे जितने भी इसके पहले अपडेट आए थे उनमें मैंने कहा था कि भाई उतना ज़्यादा यूजेबल नहीं है स्टेबल होने के बाद भी, बट ये जो अपडेट आया है ना इस बार का 13.0.3, इसे देख के लगता है कि हाँ ये काफ़ी स्टेबल हो चुका है और अब शायद जल्द ही अब हमें इंडिया में देखने को मिलेगा। तो क्या है कारण, क्या कुछ यहाँ पे इस अपडेट के अंदर निकल के आता है, वो सब कुछ मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ, इसलिए लास्ट तक वॉच करना, ताकि अगर आप एक चाइना रोम यूज करना पसंद करते हो तो डिसाइड कर पाओ कि इसे यूज करना है या नहीं। साथ साथ आपको एक प्रॉपर आइडिया भी लग जाए कि इंडिया में कब तक ये देखने को मिल सकता है। तो हर बार की तरह शुरुआत हम करते हैं हमारे अबाउट पेज से ही। तो यहाँ पे हम आ जाते हैं सेटिंग के अंदर, माई डिवाइस के अंदर, जहाँ पे आपको दिखाई देता है 13.0.3, और यहाँ पे हम ऑल स्पेक्स पे आएंगे तो आपको android 12 देखने को मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पे आपको देखने को मिलता है 5 मंथ का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच, जो कि अभी बहुत कम डिवाइस में ही ऐड किया गया है और यहाँ पे भी आ चुका है, चाहे वो इंडिया का हो, ग्लोबल का हो या फिर चाइना का ही क्यों ना हो। उसके बाद यहाँ पे आपको दिखाई देगा के थर्टी। तो कुछ लोग कहेंगे भाई तू के थर्टी लेके हमें बेवकूफ़ बना रहा है Poco x2 के नाम पे, तो आपको शायद नहीं पता है ये जो हमारा Poco x2 है चाइना में के थर्टी के नाम से गया था और इंडिया में रीब्रांड करके लाया गया है, इसलिए चाइना का रोम डला हुआ है तो यहाँ पे के थर्टी दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे आप देख पाए कि ऑल स्पेक्स में आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है six plus two G B, जो कि इसका एक्स्ट्रा रैम वाला फीचर्स है, जो कि यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है। पिछले वाले में काफ़ी ज़्यादा लैग, स्टटर वगैरह देखने को मिलता था और स्लो वाला फील होता था, बट ऐसा कुछ भी यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है। जैसा कि एक्चुअली स्टेबल अपडेट होता है, सेम उसी तरीके से यहाँ पे सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है, चाहे वो स्मूथनेस हो या फिर बाकी अदर चीज़ें हो, जो कि प्रॉपर यहाँ पे काम कर रहा है। और बाकी आपको पता ही है कि MIUI 13 में क्या कुछ यहाँ पर स्पेशल देखने को मिला है, उसके बारे में तो आपको ऑलरेडी पता चल चुका होगा, लेकिन कुछ कुछ चीज़ों पे मैं यहाँ पे फोकस करना चाहूँगा। जैसे कि यहाँ पे हम आते हैं डिस्प्ले पे और डार्क मोड पे, तो आपको पता है इंडिया में डार्क मोड से इंडिविजुअल ऐप हटा दिया गया है, आपने वीडियो देख रखा है तो पता होगा। अदरवाइज भाई Poco x2 का तो आया नहीं है तो आपने शायद नहीं देखा हो। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं सिर्फ दो चाइना के एप्लीकेशन, जैसे कि इंडिया में बाकी अदर डिवाइस में अमेजन ही दिखाई देता है, बाकी कोई भी एप्लीकेशन यहाँ पे दिखाई नहीं देता। तो MIUI 13 update करते ही आप अगर डार्क मोड यूज करते हो तो आपको दिक्कत आने लग जाएगी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के अंदर, क्योंकि वो प्रॉपर डार्क मोड को सपोर्ट नहीं कर पाएगा। तो सबसे पहला कमी यहाँ पे 13 में देखने को मिलता है, जो कि सभी डिवाइस के लिए है, ना कि सिर्फ इसके लिए। बाकी यहाँ पे 120 आप रियली में स्मूथ फील होने लग गया है, जो कि पहले वाले में हमें फील नहीं होता था। बाकी अदर ऑप्शन तो आपको यहाँ पे वर्किंग देखने को मिल ही जाते हैं। चाइना में तो वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन देखने को मिलता है, बट इंडिया में जब आएगा, जब ये टाटा बाय बाय हो जाएगा, नहीं देखने को मिलेगा। होम स्क्रीन के अंदर अभी भी आपको जो पहले वाला ही लॉन्चर यूज किया गया MIUI 13 का, जो लेटेस्ट एनिमेशन स्केल के साथ आया है, स्पीड के साथ आया है, वो देखने को यहाँ पे नहीं मिलता है। तो नॉर्मल वाला ही लॉन्चर और उसके कस्टमाइजेशन दिए गए हैं। बट इंडिया में तो भाई पोको लॉन्चर और पोको डिवाइस के नाम से ये लॉन्च हुआ है, तो आपको पोको लॉन्चर देखने को मिलेगा। लेकिन वहीं पर अगर आप सोच रहे हो कि भाई पोको लॉन्चर हमें 4.0 शायद देखने को मिल जाए इस डिवाइस के अपडेट के साथ, तो ऐसा नहीं होने वाला। कोई नया डिवाइस आएगा, चाहे वो पोको F4 हो या पोको F4 Pro हो, उसके साथ ही रिलीज किया जाएगा हमारे पोको लॉन्चर 4.0 को। उसके बाद कहीं जाके उसका APK लीक होगा, बाहर आएगा, तब जाके आप यहाँ पे यूज कर पाओगे। लेकिन ऑफिशियली अभी यहाँ पे पोको के साथ देखने को नहीं मिलेगा MIUI 13 के अपडेट में, तो इसका उम्मीद अभी आप मत लगाओ। भले ही अलग से APK आ जाएगा तो वो आप यूज कर लेना, वो बात अलग यहाँ पे हो जाती है। बाकी फिंगरप्रिंट, फेस अनलॉक वगैरह अच्छे से काम कर रहे हैं। एडिशनल के अंदर आपको वही सारे features देखने को मिल जाते हैं। और लैंग्वेज सपोर्ट की बात करें तो भाई जाहिर सी बात है चाइना का रोम है तो आपको लैंग्वेज सपोर्ट ज़्यादा देखने को यहाँ पे नहीं मिलता है, नॉर्मल सा ही है। लेकिन इसके बाद शायद यू का भी अपडेट आए, तो अगर आपका डिमांड रहता है तो मैं यू का भी वीडियो लेके आने की कोशिश करूँगा। अब आते हैं हम अपने होम स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे कैमरा हमारा प्रॉपर काम कर जाता है। डॉक्यूमेंट्स के अंदर आपको यहाँ पे वाटरमार्क का जो प्रोटेक्शन वाला features है वो आपको देखने को मिल जाएगा, और बाकी अदर चीज़ें भी आपको यहाँ पे दिखाई देती है जो कि अच्छे से काम कर रही है। फाइल मैनेजर के अंदर मैंने थोड़ा सा इंप्रूवमेंट नोटिस किया है कि यहाँ पे तो ये सारी चीज़ें आपको पता ही है कि भाई इस तरीके से अननेम्ड फोल्डर वगैरह क्रिएट होता है, लेकिन आप जब भी फोल्डर के अंदर इन करोगे ना तो ये सारी चीज़ें ऊपर चली जाती है और काफ़ी बोल्ड नज़र आता है। जैसे कि यहाँ पे प्लस का साइन है फाइल मैनेजर के अंदर फोल्डर क्रिएट करने का, इसके आइकन के लेआउट को रीअरेंज वगैरह करने का, और यहाँ पे किस तरीके से एडजस्ट होगा वो सारी चीज़ें, तो ये बदलाव आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। बाकी अगर हम यहाँ पे टैप करते हैं और कुछ इस तरीके से करें तो ये देख पा रहे हो ये पॉपअप देखने को मिल रहा है। और ये जो पॉपअप वाला features है ना, ये सिर्फ और सिर्फ वीकली अपडेट के अंदर देखने को मिला था, बट ये अब यहाँ पे स्टेबल के अंदर भी ऐड किया जा रहा है क्योंकि फोकस किया जा रहा है सभी को 100 मोड में यूज करने के लिए। तो 100 के लिए करीब करीब कई सारे सिस्टम को बीच में डाला जा रहा है ताकि आपको यूज करने में दिक्कत ना आए। तो ये बदलाव आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है इस स्टेबल अपडेट के अंदर, जो कि अभी फ़िलहाल रिसेंटली ये बीटा वाले में चल रहा था। अब आते हैं थोड़े से Performance डिटेल के ऊपर कि क्या कुछ देखने को मिलता है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको दिखा दूँ कि जब भी आप कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यहाँ पे इंस्टॉल करोगे तो चाइना वाला जो ये रोम है काफ़ी ज़्यादा सिक्योर हो गया है थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के मामले में, क्योंकि इंडिया में तो भाई आप टैप करो इंस्टॉल हो जाता है, बट जिस तरीके से आईफोन के अंदर जब भी आप अपना है जो कोई भी ऐप स्टोर से एप्लीकेशन डाउनलोड करते हो तो आपका फेस आईडी यूज होता है वेरीफाई करने के लिए कि जिसका फ़ोन है वही कहीं डाउनलोड कर रहा है या फिर कोई थर्ड पार्टी बंदा फ़ोन लेके कुछ आलतू फालतू डाउनलोड कर रहा है। सेम चीज़ें यहाँ पे कर दी गई है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे कोई APK इंस्टॉल करता हूँ तो देखो ये पहले प्रोसेसिंग लेगा कि APK हमारा सिक्योर है या नहीं। उसके बाद ये आपका है जो MI का जो भी अकाउंट है ना उसका पासवर्ड पूछेगा, वेरीफाई करवाएगा कि भाई यहाँ पे पासवर्ड डालो, उसके बाद ही आपका ए पी के है जो इंस्टॉल होगा आपके फ़ोन के अंदर, अदरवाइज नहीं इंस्टॉल होगा, क्योंकि इसके पहले ये चीज़ें नहीं होती थी, बट इस अपडेट में ये ऐड कर दिया गया है। तो जाहिर सी बात है जिसके हाथ में फ़ोन होगा, जिसका ये फ़ोन होगा, उसी का एम आई अकाउंट होगा, तो वो अपना एम आई अकाउंट पासवर्ड डालेगा और भाई साइन इन कर लेगा, अपने है जो एप्लीकेशन वगैरह को लॉग इन कर लेगा, इंस्टॉल कर लेगा। लेकिन ये चीज़ें काफ़ी इंप्रूव कर दी गई है, सिक्योर की गई है, बट इंडिया में मुझे नहीं लगता कि ये features आएगा, क्योंकि कई सारे ऐसे इंपॉर्टेंट features होते हैं जो कि सिर्फ चाइना में रहते हैं, इंडिया में नहीं आते हैं। तो भाई मैं कहूँ एक तरीके से आईफोन से ही उठाया गया है, बट थोड़ा आईफोन में अलग तरीके से काम करता है और यहाँ पे थोड़ा अलग तरीके से। लेकिन यहाँ पे जो इसका मोटिव है ना वो एक ही है कि कोई थर्ड पार्टी बंदा आपके फ़ोन के अंदर कुछ चीज़ें इंस्टॉल ना कर सके। तो ये सबसे पहला और बिग इंप्रूवमेंट देखने को मिला सिक्योरिटी से रिलेटेड। अनदर ये है हमारा सी पी यू थ्रोटल। जैसा कि आपको पता है कि Poco x2 की बैंड बजी पड़ी है आजकल Performance के मामले में, बट यहाँ पे ये नॉर्मल तरीके से टेस्ट किया गया है जिसमें आप देख पाओगे काफ़ी डाउन गया है। उसके बाद जैसे मैंने इसे गेम टर्बो में ऐड किया, और सिर्फ गेम टर्बो में ऐड नहीं, ऐड करने के बाद Performance मोड को इनेबल किया, तब जाके ये इंप्रूवमेंट देखने को मिला जो कि 93 के आसपास गया है। क्योंकि इस स्टेबल अपडेट के अंदर हमारा गेमिंग मोड नॉर्मली उतना Performance नहीं दे पाता जितना कि Performance पे सेट करने के बाद आता है। जैसा कि मैंने कहा कि भाई गेमिंग के अंदर Performance मोड तो इन्होंने दे दिया है, लेकिन दे दिया तो उसका फ़ायदा क्या है जब वो काम ही नहीं करता है तो। बट यहाँ पे रियली में अब काम करने लग गया है। तो जब आपको एक एप्लीकेशन से Performance निकालना है या गेमिंग से Performance निकालना है तो आपको यहाँ पे Performance मोड सेट करना पड़ेगा, तब जाके आपको Performance मिल पाएगा। और अगर आप बैलेंस पे रखते हो ना तो वही नॉर्मल वाला ही Performance देखने को मिलेगा जिसमें कुछ खास बेनिफिट नहीं होगा। तो रियली में इस स्टेबल अपडेट के अंदर ये चीज़ें है जो काम करने लगी है, जो कि देख के मुझे अच्छा लगा। अनदर अगर स्टैंड बाय बैटरी ड्रॉप की बात करें तो यहाँ पे 75% आपको दिखाई दे रहा होगा, और जब मैं मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो ये आता है 74, फुल नाइट में ओनली ऑन 1% ड्रेन हुआ है। बट यहाँ पे सिम कार्ड नहीं था, तो सिम कार्ड होता तो मैं भी 1-2% और हो जाता, बट स्टैंड बाई काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। और ये है हमारा अनटोटो जो कि हर बार की तरह ठीक ठाक ही रिजल्ट है, बट यहाँ पे देखोगे 6% का बैटरी ड्रॉप हुआ है इसे रन होने में, चेक होने में, तो बैटरी ड्रॉप स्लाइटली यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा फील होगा आपको। बाकी ये है हमारा सिंगल और मल्टी कोर, जो कि दोनों ही दोनों वीक मुझे लगा है चाइना रोम के अंदर, जबकि ये इंप्रूव्ड होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे ये थोड़ा वीक दिखाई देता है। बाकी यहाँ पे सब कुछ सिमिलर देखने को मिल जाता है। और हमारा जो गैलरी है ये अप टू डेट हो चुका है, जैसा कि आजकल इंडिया में जो भी अपडेट आ रहे हैं उसमें गैलरी अपडेट होकर नया features देखने को मिल रहा है, वही चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। जो कि अगर हम एडिट पे आते हैं तो यहाँ पे बेसिक और एआई देखने को मिलेगा। अगर हम एआई पे आते हैं उसके बाद स्काई पे जाते हैं तो यहाँ पे आपको एआई वाला है जो ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसकी हेल्प से आप किसी भी फोटो के बैकग्राउंड स्काई को चेंज कर सकते हो ईजिली। और ये भाई एआई का जो features है ना काफ़ी स्मूथली काम कर जाता है, और इस तरीके से आपका बैकग्राउंड चेंज करेगा ना, जैसा लगा कि आपने भाई अभी जाके बाहर क्लिक किया है ना कि एडिट किया है फोटो को। तो ये चीज़ें काफ़ी अच्छी खासी यहाँ पे देखने को हमें जो मिल जाती है।
साथ साथ यहाँ पे स्लाइड करेंगे तो ये चीज़ें आप लेआउट देखोगे चेंज होता रहता है। और अगर हम यहाँ पे पोर्ट्रेट पे आके फोटो को क्लिक करें, जैसे मैंने पोर्ट्रेट पे क्लिक कर दिया, उसके बाद हम आते हैं अपने डॉक्यूमेंट्स के ऊपर और यहाँ से फोटो क्लिक कर लेते हैं किसी भी टाइप का, ठीक है। अब यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स का हमने फ़ोटो क्लिक किया, ये कुछ इस तरीके से डिटेक्ट करता है जो कि आपको पता ही होगा। उसके बाद इसे सेव कर लेते हैं फ़िलहाल। तो यहाँ पे सेव हो गया, वापस आते हैं अपने गैलरी के ऊपर। तो आप देखोगे यहाँ पे पोर्ट्रेट और डॉग का नया फोल्डर बन चुका है, यानी जो भी पोर्ट्रेट फोटो आप क्लिक करोगे वो सारे कलेक्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे, और जो भी डॉक्यूमेंट्स टाइप के आप फोटो क्लिक करोगे ना उसके सारे कलेक्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो ये चेंज आ चुका है हमारे गैलरी के अंदर, जो कि देख के मुझे काफ़ी ज़्यादा सही लगा। और यहाँ पे मैंने एक चीज़ और बताना है जो मिस कर दिया, वो है इसका गेम टर्बो। तो यहाँ पे स्टेबल अपडेट के अंदर लेटेस्ट वाला गेम टर्बो ऐड कर दिया गया है जो कि 4.0 है। और ये चीज़ इंडिया में सबसे पहले हमें देखने को मिला है रेडमी के नोट 11 डिवाइस के अंदर, जो कि अभी एक ग्लोबल में अपडेट आया था 13.0.12 का अपडेट, उसमें भी गेम टर्बो को 4.0 वाला ऑफिशियल ऐड किया गया है, जो कि पहली बार देखने को मिला। और उसके बाद यहाँ पे मुझे देखने को मिल रहा है वो भी स्टेबल में, क्योंकि इससे पहले तो हम इसे मैनुअली अपडेट कर रहे थे एपीके वगैरह डालने के बाद, बट ये ऑफिशियली अब यहाँ पे आ चुका है। तो अगर हम यहाँ पे प्लस के साइन पे जाते हैं और कोई भी एप्लीकेशन को फिलहाल हम यहाँ पे ऐड कर लेते हैं, जो कि इतने सारे ऐड है बट दिखा नहीं रहा है। तो आजा भाई, हाँ ये देख सकते हो यहाँ पे आ चुका है। तो आप देखो यहाँ पे नया वाला गेम टर्बो का आपको है जो लुक देखने को मिल रहा है, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा और काफ़ी ब्यूटीफुल वगैरह भी आपको यहाँ पे जो दिखाई देता है। और फिलहाल अगर हम इसे ऐड करके स्टार्ट करते हैं, उसके बाद गेम टर्बो के ऊपर आते हैं। तो अभी तो मैंने कुछ देर पहले आपको लुक दिखाई दिया है कि क्या हमको गेम टर्बो का लुक देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो गेम टर्बो के अंदर वॉइस चेंजर वगैरह भी है और यहाँ पे आपको Performance को इनेबल डिसॉल्व करने का लुक मिल जाता है। तो यहाँ पे लेटेस्ट वाला गेम टर्बो यूज किया गया है जो कि बाय डिफॉल्ट आपको मिलेगा। तो ओवरऑल ये रोम मुझे रियल में काफ़ी अच्छा लगा है और मैं आपको डेली लाइफ में रिकमेंडेड कर सकता हूँ इसे यूज करने के लिए, अगर आप चाइना रोम यूज करते हो तो। अदरवाइज आप एक नॉर्मल यूजर्स हो तो आपको दिक्कत आने वाली है। यहाँ पे एयरवन का सपोर्ट नहीं मिलेगा, डिवाइस सर्टिफाइड आपको देखने को नहीं मिलता है। प्ले स्टोर से आप डाल सकते हो अलग से, लेकिन यहाँ पे आपको डिवाइस सर्टिफाइड देखने को नहीं मिलेगा। तो डिसीजन आपका होने वाला है कि आप इसे इंस्टॉल करना चाहते हो या नहीं। और रही बात कि इंडिया में ये कब तक आएगा, तो भाई अब ये जाके यूजेबल बन चुका है हमारा MIUI 13। तो आपको नेक्स्ट जो Q3 आने वाला है ना, उसमें जल्द ही इसका अपडेट देखने को मिल जाएगा, जो कि मे बी स्टार्टिंग मंथ में ही हो सकता है, क्योंकि अभी थोड़ा बहुत टाइम है। तो उम्मीद करते हैं कि जल्दी अब आपको ये देखने को मिलने वाला है, विद इन 2 या 3 मंथ के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। और जब भी आएगा ना इंडिया में Poco X2 का अपडेट, तो मैं सबसे पहले आपको जो वीडियो प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के इंटरेस्टिंग अपडेट के साथ। तब तक ले guys tata and bye bye.